प्रत्येक स्वतंत्र राष्ट्र का अपना एक ध्वज होता है, जो उस देश के स्वतंत्र देश होने का संकेत है। भारत का राष्ट्रीय ध्वज tiranga है, जो तीन रंगों केसरिया, सफेद और हरे रंग से बना है और इसके केंद्र में नीले रंग से बना है अशोक चक्र। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की अभिकल्पना पिंगली वेंकैया नंद ने की थी और इसके वर्तमान स्वरूप में 22 जुलाई उन्नीस को आयोजित भारतीय संविधान सभा की बैठक के दौरान अपनाया गया था। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के तीन रंग के क्षैतिज पट्टियां हैं। सबसे ऊपर केसरिया, बीच में सफेद और नीचे गहरे हरे रंग की पट्टी है और ये तीनों समानुपात में हैं। ध्वज की चौड़ाई का अनुपात इसकी लंबाई के साथ दो और तीन का है। सफेद पट्टी के मध्य में गहरे नीले रंग का एक चक्र है। यह चक्र अशोक की राजधानी के सारनाथ शेर के स्तंभ पर बना हुआ है। इसका व्यास लगभग सफेद पट्टी की चौड़ाई के बराबर होता है और इसमें 24 तीलियां हैं। राष्ट्रीय ध्वज के रंग। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के ऊपरी पट्टी में केसरिया रंग है, जो देश की शक्ति और साहस को दर्शाता है। बीच में स्थित सफेद पट्टी धर्म चक्र के साथ शांति और सत्य का प्रतीक है। निचली हरी पट्टी उर्वरता, वृद्धि और भूमि की पवित्रता को दर्शाती है। अशोक चक्र। इस धर्म चक्र को विधि का चक्र कहते हैं, जो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व मौर्य सम्राट अशोक द्वारा बनाए गए सारनाथ मंदिर से लिया गया है। इस चक्र को प्रदर्शित करने का आशय यह है कि जीवन गतिशील है और रुकने का अर्थ मृत्यु है। 15 अगस्त को झंडा फहराने का क्या है तरीका? 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के मौके पर तिरंगे झंडे को नीचे से रस्सी द्वारा ऊपर खींचा जाता है, उसके बाद खोलकर फहराया जाता है। इसे ध्वजारोहण कहा जाता है। ऐसा 15 अगस्त 1947 के ऐतिहासिक घटना को सम्मान देने के लिए किया जाता है। संविधान में इसे अंग्रेजी में फ्लैग होइस्टिंग भी कहते हैं। किसने तय किया स्वतंत्रता दिवस का दिन? भारत के आखिरी वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने ही 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता दिवस तय करने का फैसला किया था। पहली बार भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लाल किले पर स्वतंत्रता दिवस पर tiranga झंडा फहराया था। भारत के साथ ही कुछ और देश भी 15 अगस्त के दिन स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। आइए जानते हैं भारत के अलावा किन देशों को 15 अगस्त के दिन आज़ादी मिली थी। दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया को 15 अगस्त 1945 में जापान से आज़ादी मिली थी। बहरीन। 15 अगस्त 1971 में बहरीन को ब्रिटेन से आज़ादी मिली थी।
15 अगस्त 1960 में कांगो को फ्रांस से आज़ादी मिली थी। लिक्टेंस्टीन 15 अगस्त 1866 को लिक्टेंस्टीन को जर्मनी से आज़ादी मिली थी। Bureau report, Deswa news.
Deswa news पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।